तो साथियों हम लोग निकल रहे हैं लिंगो पेन जो की बस्तर में है बस्तर के कॉंड़ा गाउं जिले में थड़ा और अवक्तिल के लिए बस्तर के कॉंड़ा गाउं जिले पर पड़ता है हम लोग लिंगो पेन के याग तरह पे निकले हैं सिंगार भाट की स्पावन धरा क के बाद एवी के स्पांच दिवसी केंद्री प्रिसिक्षण के बाद हम सब ने सोचा कि हमारे पेंद पुर्खा दिंगों के दर्संतर लिया जाए तो उनके पेंद पर दर्संतरने के लिए हमारी टीम निकल चुकी है और हम लोग अभी रस्ते में हैं और जैसे पहुंचेंग जो परतमान में जीवंत गोटूल है और इस बसतर सबसे अच्छे गोटूलों मेंसे एक नियम तो है लागू होते हैं मतों हमारे सांथी जो है वो है वह उन्हें कहा कि भाइबस्तर घुमी में हम आये हैं तो क्योंना लिंगों पेंद के दर्शन कर लिया जाए और जोकि इस कर जब खेल होता है जब अपने रिष्टेदारों से मिलते हैं तो वो कभी समय बाद करसाड होता है जो पहले के समय पे वो करसाड बारा साल में एक बार होता था धीरे से फिर वो आठ साल में हुआ अभी जो पिछले साल जो करसाड हुआ है वो चार साल में एक बार हुआ है त ऑजो में सब्सक्राइब प्णाओ करें ना जैसे हिो तरहे हैं eu हमारी ज्चेत्र से एहां ख़ोगों के साइल ढहEं चैसे अलग है है क्या माजे झबाकर के तोड़े चोड़े यहां के यहां के जो खपर आप देख रहे हैं कि छोटे हैं और उनका जो मुडाओ है वह अलग तरीके का है हलाकि खपर एक जैसे ही होते हैं तरीका बनावर्ट का जो डिजाइन है दूसरे तरीके का आप देख सकते हैं अब हम लोग इच्छापूर पे हैं इच्छापूर के बाद मलाजखंड जो जल प्रपात है वहां के लिए हम लोग निकलेंगे वहां से उते हुए हम लोग आमा बेड़ा पहुंचेंगा और आमा बेड़ा से लगभगागाँ 8 किलो मीटर की दूरी पे जो है वह वह लेकनार है साथियों हम उस इस्थान पर अभी उपसिद हैं जहां कुपार लिंगो का पेन इस्थल है समाधी इस्थल है और यह वल्लेक नारगाओं के एक प्रवेश दौहर जो हमको कुपार लिंगो के समाधी इस्थल पैन कडा पर ले जाएगा तो हमारे साथिगड हम दो की इस इस्थान पर पहुंच चुगे हैं जहां कुपार लिंगो का पेन इस्थल है तो देख पर यह पर यहां पे कि सांथिव फानली हम उस इस्थां पर पहुंच चुगे हैं जहां कुपार लेंगो को पेन इस्थाल है तो दिए पर यहां पर बोड लगा हुआ है कुपार लेंगो सक्तिपील था हम सेमर को गुंडी में वल्लेक बोलते हैं और नारक मतलब गाह होता है यह पूरुतिक आसप सक्कूष्ज चीजे जहां अभी भी कुछ एंगुकासकार प्रारंब है और इसके बाद देखिए मुझा ने अपना आधिकान समय बिताया है यहां रहकरकि प्रकरति के रहसो को जाना यहांUh कुमपारलिंग को वह समादे इस्थन पेन कड़ा जहां कुमपारलिंगों ने खुद कहा था कि अगर मेरी जम नित्य होगी ति मेरी जो शरीर है उसकी अवसेस उसको यहां पर आप लोग रखना अपने आणिवाईयों से कहा और यहां पर कुमपारलिंग अपना पूरा लिका शनल दिता आया वो उनका सबसे पसंद्दीत एक जगह था जो आसपास के प्रकृति की एक सम्हां तना थी विवस्थाए थी आसपास फ्रेन फूकों दे पानी की एक जगह स़ार जी जए और यहीं पर कुमपारलिंगों को प्रकृतिक के रहश्य को जाना प्रकृतिक को के जो कि अ पूरी दुनिया तरह देख पने उस्टापना किया उस्था आप देख़ने जिनोंने पूरी दुनिया को एक क्यान दिया वह तो आप देख पा रहे हैं यहां पर लेकार पेन राउल कुपार लेंगों पेन कड़ा यानिक वल्लिक नार यानिक यह सेमर गऑं है गोंड़े में आप जानते हैं चेमर को वल्लेक बोलते हैं और तो हमारे साथीगर जो केवी केस में हम लोग एक केंदिर प्रिस्षा था कुपार लेंगों फॉछे जोस्तल यहेंड हैं सब्सिंट और वाद एंद्र हैं कई ब्रत करते हैं श्रकालि में वय्चर्ण को एक एक पंग इस्ठल को